हाँ जी स्टूडेंट चलिए अब हम आज जो टॉपिक करने जा रहे हैं एक इंट्रस्ट ऑन ड्रॉइंग का आपको सभी को क्लियर विजुल है इंट्रस्ट ऑन ड्रॉइंग का अब इंट्रस्ट ऑन ड्रॉइंग इंट्रस्ट निकालने का तरीका तो वही है कि आपको अगर मैं बोलू 10,000 है और 10,000 पे आप 5% इंट्रस्ट निकाले तो बड़ा ही सिंपल आप क्या करोगे 5 divided by 100 तो इंट्रस्ट वैसे निकलेगा ड्रॉइंग पे तो सबसे पहले ड्रॉइंग क्या होता है ड्रॉइंग होता क्या है आपका जब कभी कोई पार्टनर अपने बिजनस से अपने प्रस्नल यूसे के लिए कुछ भी पैसे निकाल ले तो उसे ड्रॉइंग कहेंगे या सामान निकाल ले उसको ड्रॉइंग बोलेंगे तो इंट्रस्ट निकालने के ना दो तरीके एक ट्रेडिशनल है और एक एवरेज है इसे हम क्विक सूपर पास्ट मेथड बोलेंगे त्रेडिशनल का मतलब जैसे कि फर एक्जामपल मैं ले लेता हूँ जैन, फैव, मार्च, अपरिल, में, जून, जुलाइ, अगस, सेप्टेम्बर, अक्टोबर, नवेंबर और लास्ट दिसम्बर. हमारा फानेशल यर क्या है, हमारा दिसम्बर है, लास्ट मैंने क्या लिखा है, हाँ पे, दिसम्बर, दिसम्बर हर किसी को दिख रहा है, बिल्कुल, और लेट अजम्शन लो, के एक पार्टनर है, मिस्टर, रामु, एक पार्टनर है, मिस्टर रामु, ये पार्टनर हर एक महिने हजार रुपए निकालता है पहली तारीक को मान लो यहां हजार निकाला इसने फिर यहां हजार निकाला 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 हर मैंने वो अपने खर्चे के लिए हजार रुपे निकाल लेता है बिजनस से यहां हजार निकाला ठीक है ना ओक्टूबर में हजार निकाला आज बड़ा ही मज़ा आने वाला इस टॉपिक में एक हजार तो टेडिशनल मतलब पुराने तरीके से और आप सब निकाल सकते हो अब मुझे बताना है कि जनवरी में जो हजार निकाला वो कितने महने यूज करा इसने सर ये यूज करा यूज सर ये यूज करा बारा महिने और जो फरवरी में निकाला तो फरवरी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा अभी पे, उसने ड्राइंग वापस थोड़ी होगा मार्च में निकाला, सर दस महने एपरिल में निकाला सर एपरिल में जो निकाला वो वो तो नो महने मही में निकाला आठ, जून में, साथ, जुलाई में, सिक्स अगस्त में जो पैसे निकाले, उसने इस्तमाल कितने दिन किये सिक्स के बाद, फाइफ फोर थ्री टू, एंड वन, यही रहेगा न आप पहले वाले का इस वाले का इंटरस कैसे निकालेंगे, बताईए ट्रेडिशनल में, इस वाले के इंटरस निकाला जाएगा आपका सर, एक हजार रुपए निकाला है इसके बाद, रेट मैंने नहीं बताए, सर, पोस्क्रो रेट टैन परसेंट दे दिया रेट मैंने दे दिया दस बरती शर्ट, ठीक है न, तो दस बटे सौ, कितने महीने यूज किया बारा, तो आप सिंपल करते हो, सर, बारा बटे में बारा तो इसका जवाब आगे, सर, सौ रुपए, बिल्कुल सही इसका बताईए, सर, इसका भी निकाल लेंगे, कैसे निकालोगे बताओ, हजार multiply 10 by 100, into my 11 by 12, है न, 11 by 12, तो 11 by 12 करोगे तो क्या आएगा, यह point में आएगा सम्थिंग, एक हजार, दस हजार, यह आगया, नौशो सोलार, नौशो सोलार, एक हजार है, तो, 10 पर्सेंट, 91 रुपीज, ठीक है, मैं पूछो के आप इसका निकाल के बताओ, तो बोलोगा, सर, वेरी सिंपल, एक हजार, दस बटे में 100, और इंटू में यह यूज दस महिने हुआ है, तो, 10 बटे में 12, तो, एक हजार, 83 रुपीज, मैंने बोला के, आप चलो, अब इसका निकालो, बोलोगे, सर, वेरी सिंपल, एक हजार, इंटू में 10 बटे में 100, इंटू 9 बटे में 12, तो, एक हजार, दिवाइदे इंटू 10 पर्सेंट, इंटू में 9, 75 रुपीज, सर, अब इसका भी निकालो, यानि ट्रेडिशनल है, ट्रेडिशनल का मतलब तो, हम पुराने तरीके से, बहुत ही साधारन केल्कुलेशन करते जाएंगे, तो, रेट 10 बटे 100, लेकिन ये वाला पैसा कितना यूज किया है, सर, ये वाला पैसा 8 में यूज किया है, तो, 8 बटे में 12, तो, रिजल्ट क्या होगा, 1000 divided by 12 into 8, सर, ये 66 आया है, ठीक है न, सर, ऐसे इसका भी निकाल दो न, मैं सबका निकाल के दिखा दूँगा, कोई चिंता वाली बात नहीं है, आप मुझे बताना है, क्या मेरा टाइम लग रहा है, या नहीं लग रहा निकालने में, और आपको कहीं ऐसा महसूस हो रहा है, क अगर ऐसा कोशन पेपर में आ गया, तो क्या एक ही कोशन में लगा देंगे सारा टाइम, लग रहा है न, मुझे भी लग रहा है, ऐसा कोशन आ गया, तो बच्चे क्या करेंगे, पता नहीं क्या होगा बच्चों का अगर ऐसा कोशन आ गया तो, एक हजार इंटू 10% 12 इंटू में 7 कैलकुलेटर भी नहीं है उन बिचारू के पास तो सर इसका भी निकाल दो कोई बात नहीं मैं तो निकाल देता हूँ मैं आपसे बिल्कुल सहमत हूँ कि ऐसा कोशन एक्जाम में आ गया तो हम क्या करेंगे बिल्कुल सहमत हूँ मैं तो 6 50 रूपेस इसका सर क्या आप सबका निकाल होगे क्या वही तो मेरे समझ में नहीं आ रहा कि कितनो का निकालना पड़ेगा इस राम ने इस राम ने केक हर महिने का ड्राइं निकाल रहा है कितना बेकार इंसान है हर मैंने ड्रोइंग निकाल रहा है एक बार निकालता है की केल्कुलीशन होता इसे मैंने डाट दिया राम को अब अगली बार से वो नहीं निकालेगा है न तो 41 सर इसका भी निकाल लिए कोई बात नहीं बच्चे मैं निकाल रहा हूं 10 by 100 into 4 by 12 33 अब थोड़ा यहां जाता हूं इसका स्पेस नहीं है तो मैं तीसरे महिने का निकालता हूं 10 by 100 और कितने महिने के लिए 3 by 12 समझ रहे हैं न ये क्योंकि जब सेप्टमबर में पैसा लोगे तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर क्योंकि फाइनेंशल येर पैने दिसंबर तक कमाना है अपना ठीक है तो बिल्गल कन्फ्यूज नहीं हो ना कहीं बोलो सर पता नहीं क्या के करा दिया आपने यह तो बहुत गलत करा है मेरे साथ 35 रुपया अ हिसका भी हो गया अब इसका भी निकाल तो दो तरीका तो हो गया उक्टूबर को गया मैं चनवरी फर्वरी मार्च अफ्रेल मई जून जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टूबर हो गया नवंबर का निकालेंगे न तो हजार सर बस पेपर में नहीं आना चाहिए ये कुशन नहीं तो हम तो बरबाद हो जाएंगे सोला एक हजार इंटू में टेन बाई मैं बहुत परेसान हो गया हूँ बच्चे बहुत ज़्यादा क्या करवाया जा रहा है एक्जामनर क्या चाहता है करके कैलकुलेटर ना दे के हमारी जान लेना चाहता है वो ठीक है अच्छा एक्जामनर बस बोलना चाहता है के टोटल इंटरस्ट बताओ कितना है लोग बता देते हैं तुम्हारे इच्छा भी पूरी करते हैं टोटल इंटरस्ट सो एक्यानवे 83, 75, 66 58, 50, 41, 33 यह आगया 5, 97 इसको भी टोटल कर लेते हैं प्लस 25, 16 मैं सब को टोटल करके यहां पर लिख देता हूँ 647 आया है दो तीन रुपे का फरक हो सकता है बहुत सारे मैंने फ्रिक्शन क्या कर रहें एक नोर की हैं तो 650 के आसपास राउंड फिगर में कितना आ गया 650 अब मुझे जवाब दो यह आपको आता था पहले से हाँ सर यह तो हमें पहले से आता था क्या मैंने कोई नई बात सिखाई नहीं सिखाई ऐसे ऐसे 5 कुश्चन आ जाए आपके एक्जाम में एक एक नमबर में क्या करोगे कुश्चन करोगे या छोड़ दोगे सर ऐसे ऐसे अगर 5 कुश्चन आ गए एक एक नमबर में हम तो सबसे पहले छोड़ देंगे क्योंकि कितना टाइम लग गया मुझे ही बहुत टाइम लग गया कैलकुलेटर के बाद भी आप तो पॉइंट में काटोगे अच्छा इसको बोला जाता है हमारा ट्रेडिशनल मेथट सिंपल ये कौन सा हमारा सिंपल नोट करना है बेटे आपने सिंपल आज देखो कितनी बड़ी है चीज सिखा रहा हूँ सिंपल मेथट पूरा साल है ये अगर यहाँ पैसे निकालोगे तो यूज पूरे साल करोगे बारा महिने तक तो इस पर बारा महिने का ब्याज यहाँ पैसे निकालोगे तो यूज इतने महिने होंगे इतने महिने का ब्याज है ना तो यही चीज बस मैं समझा रहा हूँ अप नोट करो इसको इमानधारी के साथ नोट करो रामू तुमने बहुत परिशान किया कर लिया नोट अब रामू को क्या बोले यह क्या कर रहा junior बिजनस में पार्टनिर को साथ क्या कर रहा है बहुत बदमाशी कर रहे है तो रामू को मैंने डाट दिया रामू को जैसे ही डाटा रामू रोने लगा रामू रोने लगा और बोलता है अब हर महीने निकालूगा मैं हर हफ्ते निकालूगा अब देखो तुम्हें कैसी सजा देता हूँ मैं हैं महीने में तो मेरी हालत खरा एक साल में 52 वीक, यानि 52 टाइम, तो कैसे भी आज निकालोगे, पहले वाले का कैसे निकालेंगे, 1000 into में 10 by 100, ओहो, into 52, sorry, into, कितने 52 वीक यूज होगा पहला, divided by 52, फिर ऐसे निकालेंगे, रामू को डाट दिया, रामू को डाटने के बाद, अब नतीज़ा भुकतो आप, 51 divided by 52, अब अगला 1000, sir, 12 बड़ी महंगी पढ़ रही है हमें, क्या बता हैं, 52, sir, कितना करना है इसको, बच्चे बस 52 बार करने हैं, 49, 52, अच्छा, इसलिए रामू को डाटना नहीं है, पार्टनर को डाटना नहीं है, इसे चुप करा देते हैं, ठेक है, चलो, तो ट्रेडिशनल के अंदर सिंपल देखा, अब हमने जब धीरे-धीरे देखा, इसमें बड़ा समय लग रहा है, तो एक हमने निकाला, प्रोड़क् मेथड़, प्रोड़क्ट मेथड, अच्छा सर, इसमें क्या नई बात थी, प्रोड़क्ट मेथड में, ये थोड़ा सा काम असान करते है, थोड़ा सा, रामू को हटाओ यहां से, थीक है, ओहो, लाइन टेड़ी हो गई, कोई बात नहीं, दिखतो रहे ना, आपको लाइन अब रामू को बढ़ा कर देते हैं, ये लो, ये रामू, प्रोड़क्ट मेथड, प्रोड़क्ट मेथड में क्या होगा, हमें इन दोनों को प्रोड़क्ट करना होगा, जैसे इसका 12,000, 11,000, 10,000, 9,000, 8,000, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000, 3,000, 2,000, 1,000, ठीक है, इन सब को प्रोड़क्ट करके इन को जोड़ दो, और एक इसको भी टूटल करोआ, अच्छा, तो वैसे देखा जाए, इन सब को जोड़ते हैं, इसके वैसे जुरत नहीं है, तो मैं जोड़ता हूँ, 12,000, क्या करना है आपने, जनवरी 1000 यूज़ किया, 12 मैंने तो इसको मल्टिप्लाई करना है, देखो मैं मल्टिप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है न बच्चे, मल्टिप्लाई कर रहा हूँ, पहले का इंट्रस क्या आया था, 650 आया था साइ, लिख लेता हो न, 647 यानि अप्रोक्स पचास, लिख लेते हैं, अब 12,000, ग्यारा हजार, दस हजार, नो हजार, आठ हजार, साथ हजार, छे हजार, पाँच हजार, चार हजार, तीन हजार, दो हजार, अठाट, ये 78,000 आया, अब देखो इंट्रस ओन ड्रोइंग, एक्जामनर ये कभी नहीं कहाँगा, कि मुझे हर मैने का, जब हम P&L बनाएंगे, तो क्या हर मैने का बारा पार थोड़ी न लिखेंगे, बोलेगा, इंट्रस ओन ड्रोइंग पूरे साल का निकालने के लिए बोला जाएगा, तो कितना आएगा, सर 78,000, इन्टू में 10 by 100, और एवरेज करेंगे, 1 by 12 करेंगे, क्योंकि सब का प्रोड़क्ट जब करेंगे, त यह हमारा बताएगा, एक साल का कितना है, ठीक है न, तो 78 इन्टू में 10% divided by 12, तो देखो, आंसर 650 है, अब बताओ, आप सिंपल वाला मेथड करोगे, अभी ट्रेडीशनल ही बता रहा हूं, या आप प्रोड़क्ट वाला असान है, किसमें मेरा टाइम कम लगा, सच-सच बत रहा है, मैं आपके लिए एक सूपर सौटकट लिक्या है, सूपर सौटकट, जिसे हम एवरेज मेथड बोलते हैं, इस से भी काम असान, तो अब थोड़ा थोड़ा अगर 4 कोशन आ जाए, तो एक्जाम में कर सकते हैं, अगर पहले वाले मेथड से करते हैं, आप 4 कोशन एक यह दिन के लिए इस्तमाल हुआ, अब इसके अंदर बच्चे यह भी हो सकता था, कि जनवरी के बाद परसर ने मार्च में निकाला, तो फरवरी नहीं होता, मार्च इंटू दास होता, उस तरीके से हम चलते हैं, हम बुक्के कुश्चन भी देखेंगे, ठीक है, एक मार इस हो, common लेने के बाद हम करते हैं, चलो अब इसको यहां से भी हटा देते हैं, हम अगला method सीखने जा रहे हैं, जो है average method, average method को लगाने से पहले कुछ condition है, अगर ये दो condition है, तो आप ये method लगा सकते हो, नहीं अगर ये दो condition नहीं फुल्फिल होता, तो ये method नहीं लगाया जा स सबसे पहला condition number one, fix amount, fix amount, withdrawn, जैसे देखो, fix amount withdrawn, जैसे कि हर बार देखो एक एक हजार है, तो ये वाला method apply होगा, अगर यहां पे मैं कहीं पे 2000 कर दूँ, तो इस method के लाइक नहीं है ये, तो जो super shortcut है, जब कभी भी कोई shortcut method बनते है न, तो हर किसी पे कभी भी नहीं लगता, उसके कुछ ना, कुछ आपके pro and cons होते हैं उसके, तो उसका advantage तो ये है आपके, कि भाई, ये बहुत जल्दी निकल जाएगा, इसके disadvantage है कि ये situation होगा, तभी ये formula काम आएगा, दूसरा condition, जो हमारा gap होना चाहिए हर किसे का, interval, interval interval का मतलब क्या है यहाँ पे, इनके बीच का gap एक समान होना चाहिए, अगर ये gap, जैसे कि मानलो, पहले मैंने जैन में निकाला, फिर मैंने अपरिल में जैन में निकाला, जैन के बाद फिर मैं अपरिल में निकाल रहा हूँ, अपरिल के बाद फिर मैं अगले में निकाल रहा हूँ, फिर अगले, तो इसके बीच में देखो gap कितना है, Approx 3 Month इसके बीच पे एक महीने का तो ये वाला नहीं लगेगा Method Method लगाने के लिए कुछ Conditions है Condition क्या है कि Amount Fix होना चाहिए और जो निकालो के उसका Gap एक समान होना चाहिए जरूरी निकालो के मन्त लिए हर हफते निकालो आप ठीक है ना तो हर हफते ही निकलना चाहिए हर 2 महीने बाद निकालो तब भी लग जाएगा हर 3 महीने बाद निकालो तब भी लगेगा हर 6 महीने बाद निकालो तब भी लगेगा ठीक है ना और जरूरी ने 12 महीने तक अगर आपका ये Interval 1, 2, 3, 4, 5 यहीं तक समान रहा और यहां तक कभी आज पूछे, तब भी हम super fast method को क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं तो average method निकालने के लिए हमें AP और GP का help लेना पड़ेगा इसमें क्या होता है, इन सब के बीच में interval common ले लेते हैं और average तो common लेने का देखो क्या तरीका है, एक तो पहले वाले को देख लो और last वाले को देख लो, और इन दोनों का average कर दो, कैसे करेंगे हम कर देंगे 12 plus में 1 divided by 2, यानि 7.5, ठीक है न, समझ आ रहा है बच्चे आपको 12 plus में 1 divided by 2, 7.5, ये ध्यान लखना है, जो ये तरीका हम करने जा रहे न, ये आपके books वगेरा में नहीं mention, लेकिन मैं shortcut थोड़ा सा करवाने की कोशिस कर रहा हूँ, average, तो अब मुझे इसका निकाल के बताओ, सर, आपने बता तो दिया, मुझे जवाब बताओ, वहाँ पे 650 अंसर था हमारा, जवाब बताओ, निकाल के देखो, बढ़ा ही असान है, हमें पता चल गया कि पहले वाला 12 महीने तक यूज हुआ और लास्ट वाला एक महीने तक, और साड़े साथ असा है, तो simple आपको क्या करना है, interest on drawing is equal to total drawing into में, total drawing into में into में rate divided by hundred into में average यह निए 7.5 आया divided by 12 यह करना है ठीक है बहुत सारे एक्जामपल करेंगा और उसको हम apply भी करेंगे ठीक है ना अब मुझे बताईए average कैसे निकाला पता है ना पहले वाला और last वाला पहले बारा महिने के लिए use last वाला यह तो इन दोनों को बीच का ही कुछ होगा ना तो average का मतलब आपने देखो economics में भी पढ़ा है कि average का मतलब हर टाइम पर उतना ही रहा होगा तो मैं निकालने की बात करूं तो 7.5 निकालते हैं answer total drawing कितना होगा देखो 1000 1000 तो 12000 रुपे 12 महीने तक निकाला होगा है कि ने multiply by multiply by 10% 10 बटे 100 into में average निकाल लिया 7.5 divided by 12 solve करिए अब कुछ बच्चे बोलेंगे sir point को कैसे solve करें तो नीचे इसे हटा दो ना इसको हटा के एक 0 लगा दो ने से simple 12,000 10% 12,000 10% divided by 120 into 75 यह लो answer आगया हमारा 750 इसका answer है 750 बच्चे एक बड़ पहले वाले calculation को check करना कहीं मैंने कुछ गलती तो नहीं करी थी 78,000 टोटल आया था multiply 10 by 100 into 1 by 12 size 750 ही आ रहा होगा एक पर मैं चेक कर लेता हूं फिर भी don't worry 650 और यह बारा तो बारा हजार 1000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 गलत होगे ना आप बोलते हैं नहीं एवरेज देखो 12 और 13 होगा तो 6.5 होगा नहीं है बताते हैं नहीं आप 75 ठीक है एवरेज तो यहाँ पर आएगा 6 देखो फिर मैं 7 बोल रहाँ 6.5 डिवाइड बाइ 12 चलिए करते हैं इस पॉइंट को अटा दो 0 अब निकालते हैं तभी मैं कहूँ के गलत क्यों आ गया एक सो बीस इंटू में 65 यह लो जवाब 650 कैसा रहा मजा है ना तब बताओ अगर ऐसा कोशन 10 आ जाए और यह तरीका करने का हो तो कर सकते हो बिलकुल सर कर सकते हैं सर और बताओ ना कोई तरीका और इंट्रस्टिंग अरे सबसे आसान तरीका यही है एक बार नोट करो आप एवरेज लेते हैं और मैं इसको लिख भी दूँआ टेबल बना के याद करने रटा नहीं वारना आपने रटना नहीं है कोई भी इंट्रस हो चाहे कैपिटल पे हो किसी पर भी इसी तरीके से निकाल सकते हैं अच्छा एक बार नोट करिए फिर आगे चलते हैं कि कर लिया नोट हाँ सर नोट कर लिया कि चीक है नोट कर लिया नोट कर लिया ओहो सर कोई बात ने मिटा दिया मिटाना नहीं था वैसे मुझे से मिट गया होता हूं चलिए अब कब कब अप्लाई होगा देखो कुश्चन में बोला जा सकता है एक तो मंथली का हो सकता है और मंथली क्या हो सकता है आपका एवरी मंथ मंथली बिगनिंग यानि मंथली के अंदर भी तीन तरीके से निकाला जा सकता है है ना, तीन तरीके से, एक हो सकता है हमारा beginning, एक हो सकता है middle, एक हो सकता है end, ठीक है, तो beginning का मतलब क्या है, हर महिने की पहली तारीक को, first, middle का मतलब हर महिने की 15 तारीक को, end का मतलब हर महिने की 30 तारीक को, ठीक है, इस तरीके से पूछा जा सकता है, यह मन्थली के बेसिस पे, अब इस पे आपको रटना नहीं है, काफे सारे बच्चे क्या करते हैं, रट लेते हैं, सर वो formula आ गया, वो कैसे करेंगे, देखो, पहले महिने, दो महिने, तीन महिने, चार महिने, पांच महिने, छे महिने, साथ महिने, आठ महिने, नो महिने, और दस महिने, देख रहा है नहीं यहां तक, यहां तक दिख रहा है, ठीक है, दस महिने, दिख रहा है, ठीक है, अब इसके उपर, वो भी डाल देते हैं, जैन, फैव मार्ज एप्रेल में जून जुलाई अगस सेप्टेंबर ऑक्टोबर ये पूरी टाइम लाइन है ठीक है आप मुझे बताओ जब मिडल में निकालेंगे तो हम एक जनवरी को तो पैसे निकालेंगे नि मिडल में मिडल में जब निकालेंगे तो कब निकालेंगे 15 तारिक को तो जो जनवरी वाला पैसा है वो यूज कितने महने होगे पूरे 12 महने नहीं होगे 11.5 15 तारिक को निकालोगे न तो 15 तारिक को निकालोगे तो April में पूरे महिने का भी आज नहीं लेगा 15 दिन का बाकी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये और last महिने का चेक कर लो December में जो निकालोगे वो कब निकालोगे 15 December को तो यहाँ पर कितने महिने का आधे महिने का 1 by 2, 0.5 क्योंकि December में 1 December को निकालते तो पूरे महिने यूज करते अब December को आप निकाल कब रहे हो मिड में तो last पहले और last को चेक करके average निकालना है बीच का छोड़ दो आप तो बीच का देखोगे तो ये तो भाई पूरे 11 महिने है ये 10 महिने यूज हो रहे है ये तो इसको छोड़ दो पहले और last तो अब इन दोनों का average क्या होगा बताओ सर average होगा 11.5 प्लस में 0.5 divided by 2 यानि क्या आगया हमारा ये 6 average आया है ये time आया है average अब निकाल के दिखाओ total drawing कितनी है total drawing 12 महिने तक है तो answer 12,000 formula लिखाता है ना into में 10 by 100 into में 6 by 12 तो answer क्या आगया हमारा ये 2 आगया 10 से 10 cancel 10 से 10 cancel 600 रुपए answer आगया ठीक है तो middle वाले में क्या आता है हमारा 6 average लेना पड़ता है ठीक है आप मुझे बताओ आप end वाले में क्या करोगे पहले इसको देखो end वाले के average निकालो अगर हम 31 तारीक को या 30 तारीक को निकालते हैं तो जनवरी में हम end में निकालेंगे तो जनवरी वाला जो निकालेंगे उस पर ब्याज कितने महिने का होगा जनवरी का तो होगा नहीं खुद सोचो क्योंकि जन्वरी के तीस तारीक को निकालते हैं तो ये होगा ग्यारा महिने और जो दिसंबर में निकालेंगे 31 दिसंबर को क्या उस पर ब्याज देंगे नहीं 0 है ना दिसंबर वाले महिने में आप 31 तारीक को आते हो तो 31 तारीक को आप तो निकालोगे नहीं, तो क्या आएगा हमारा 0, टोटल करो इसको, मैं ये लॉजिक बता रहा हूँ आपको, नहीं तो रटवाना होता तो मैं रटवा देता हैं आपको, यह आगया 5.5, इसका कैसे निकालेंगे सर, सिंपल, 12,000 टोटल ड्रॉइंग इंटू में 10 by 100 इंट में 55, यह आगय arises 550, समझ में आई बात आपको, यानि beginning वाले में average rate क्या निकला था, हमारा बताओ, यह निकला था sir 6.5, मिडल वाले में क्या निकला सर मिडल वाले में निकला छे और इस वाले में क्या निकला इस वाले में निकला हमारा बोलो ना क्या निकला इस वाले में निकला और बोलते क्यों नहीं सर फाइब पॉइंट फाइफ 5.5 चलो ठीक है इसके बाद इसको भी नोट करना है आपने बड़े सारे कुश्चन होंगे आपके वो करने होंगे अब हो सकता है आपका के आपका हो quarterly तो quarterly यानि आपका इंटर्वेल हर तीन महिने बाद होता है और quarterly में भी हो सकता है आपका beginning आपका हो सकता है के स्टार्टिंग में एक हो सकता है मिड में मिडल में एक हो सकता है एंड में ठीक है अब quarterly का मतलब समझना ठीक है quarterly का मतलब पहले मैं starting वाला बता हूँ तो quarterly में आप एक निकालोगे इस दिन पे यहां नहीं निकालोगे यहां नहीं निकालोगे इसके बाद निकालोगे इस दिन पे एक दो यहां नहीं निकालोगे यहां नहीं निकालोगे एक, दो, तीन फिर निकालोगे आप इस डेट पे फिर आप यहां नहीं निकालोगे यहां नहीं निकालोगे कुछ गलत कर दिया है फेब, मार्च, एपरिल मैई, जून, जुलाई, नहीं एपरिल, मैई, जून, एक क्वार्टर जुलाई, अगर सेप्टेंबर है, दिसंबर कहा गया मेरा ओहो दिसंबर मेट गया चलो दुबारा लिख लेते हैं दुबारा लिख लेते हैं, ठीक है देख रहा है जैन थोड़ा स्पेस कम है फैब, मार्च, एपरिल, मेई, जून, जुलाई, अगस, सेप्टेंबर, ऑक्टूबर, नुवंबर और दिसंबर यह थोड़ा रिजस्ट कर दिया, छोड़ो तो आप अगर क्वार्टर ली निकालते हो, तो एक कि यहां निकालोगे हजार अक्टूबर में होगे ने क्वाटर तो कितने क्वाटर होगे चार अब मुझे बताओ इसका कैसे करें एक तो तरीका है कि इस हजार पे बारा महिने का निकाल लो इस हजार पे नो महिने का निकाल लो इस हजार पे छे महिने का निकाल लो और इस हज US किया है पूरे बारा महने यह यूज किया आपने सिर्फनों महने ये यूज किया सिर्फ सिक्स मत Eliy और एक है average, तो हमें क्या करना है, यह use किया हमने 12 महिने, और यह use किया हमने 3 महिने, तो इसका average निकाल लेते हैं, तो 12 और 3 का average, 12 प्लस में 3, 15 divided by 2, यानि 7.5 by, क्या आएगा बताओ, 7.5 by, direct कर दिया हमने 15 divided by 2, यानि 7.5, अब total drawing कितना है, 1000, 2000, 3000, 4000, answer क्या होगा, हमारा, 4000 multiply 10 by 100, into 7.5 divided by 12, इसका answer सुनो हम, यह आगे 250, ठीक है, इसका note करो, यानि जब starting में निकालो गए, तो मैंने एक average मोटा मोटी ले लिया, 7.5 का आएगा, ठीक है, यह आपने बताए मुझे, चलो, note करते हैं इसको, अगले point पे चले क्या, अगले point पे चले नहीं, यानि बड़ा ही आसान है, कि जब आप निकालते हो drawing को, तो drawing निकालते time पे आपको ध्यान रखना होता है, कि interest average कैसे निकाला जाए, ठीक है न, अब हम दूसरा निकालते हैं, मालों के mid में हो, mid वाले को निकालते हैं, ठीक है, तो mid वाले को कब निकालेंगे, आप January, February, March, तीनों का mid क्या होगा, डेड़ महिना, यानि करीब 15 को, इसके mid में निकालोगे, ठीक है, और अगली drawing कब करोगे आप, अगली drawing करोगे, mid का मतलब क्या है, देखो, मैं block बना लेता हूँ, quarter, एक quarter हो गया यह, दूसरा quarter हो गया यह, तीसरा quarter हो गया यह, और चौत्था quarter हो गया यह, अब बोला, आपने mid में निकालेंगे, तो mid में कह यहां निकालोगे, इसके mid में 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 जब यहां निकालोगे, तो आपका डेड़ महिने बाद निकालोगे, स्टार्टिंग से तो 12 महिने, तो 12 महिने बाद, 12 में से डेड़ गया तो कितन मेंने डेड़ बहने बात निकालोगे तो 10.5 नहीं आएगा बताओ और यहां मिड में निकालोगे तो कितने महने तक यूज़ किया 1.5 है कि ने क्योंकि नम्बर में निकालोगे तो नम्बर आधा दिसंबर पूरा तो डेड़ महने लाष्ट वाले का और सुरूआ लेकर 10.5 तो कैसे करेंगे 10.5 प्लस में 1.5 divided by 2 तो बताइए रिजल्ट क्या है तो 10 बारह यानि 6 आया यानि इसका एवरेज क्या बनता है 6 ड्रॉइंग तो वही रहेगा कि इस ब्लॉक में भी 1000 1000 तो 4000 इन्टू में 10 by 100 इन्टू में 6 by 12 6 by 12 क्या है एवरेज टाइंग 4000 इन्टू में 10 divided by 12 इन्टू 6 तो यह आगया 200 रुपे ठीक है न यह आगया 200 रुपे हमारा तो इंटर्स बड़ा है रटना नहीं है आप ने यह सब देखो कैसे कैसे निकला यह मैंने बता दिया है और भी लॉजिक बता दूँगा याद रख लो ता कि आप ठीक है कर लिया पूज करके वीडियो को नोट करना है चलिए अब मैं पूछना चाहता हूं एंड में निकाले तो बताई क्या करोगे सर अगर एंड में निकालेंगे तो यहां निकालेंगे मार्च के वो भी कब 31 तारिक को 31 मार्च को अगर निकालेंगे तो यूस तो 9 मन्त हो गया बस यह और यहाँ end में निकालेंगे, तो कब निकालेंगे, December में, तो 0 हो गाई है, है ना? तो बताओ, 9 प्लस में 0, divided by 2, average कितना हो गया? 4.5, 4.5, यानि इसका क्या आगया हमारा? 4.5, कैसे निकालेंगे? द्रॉइंग तो भाई, 1000 ही है, हर ब्लॉक में, 1000 ही है, द्रॉइंग, एक average टाइम निकाल लिया, तो क्या हैगा? 1000, into 10 by 100, ये तो रहेगा ही रहेगा, sorry, 4 बार निकला, 4000, into 4.5, divided by 12, इस point को अटा दो, 0. आप एक एक करके भी चेक करना, इसको एक बार न, जैसे मैंने पहले वाला करके दिखाया था, ये आ गया, 4000, 150, ठीक है, तो आपको समझ में आए, कि सर, अगर हमारा quarterly हो, तो साड़े साथ average होगा, लेकिन fix amount होना चाहिए, ये निकिए, यहाँ 1000 निकाला, यहाँ 2000, यहाँ 1000, फिर 2000, तो नहीं चलेगा, fix amount withdrawal होना चाहिए, आप इसको दूसरे तरीके से क्या कर सकते हो, इस वाले 1000 पे, दिखो, मैं कर के दिखा देता हूँ, इस वाले 1000 पे कितने महने का, सर, 9 महने का, तो 1000 र इंटू में 6 बाइ 12, इस 1000 को जो 3rd semester रही कहा निकालोगे, September के end में, तो कितने महने, तीन महने का, तो 1000 इंटू में 10 बाइ 100, इंटू 3 बाइ 12, यह होगा ना, इन तीनों भी आज को जोड देंगे, तो जोड के देखते हैं, चेक करते हैं, हम सही कर रहे हैं यह नहीं कर रहे तो यह आगया 75, ठीक है, 112, 6, यह आगया हमारा 50, ठीक है, इस वाले में तो निकले गए नहीं न, भी आज कोई कोई last में तो निकाली रहा है वो, यह आगया 25, टोटल करो, 25 और 50, 75 और 75, देखो जी, यहाँ देट सुआ है, तो यह थोड़ा सा shortcut, बहुत super fast तरीके से निकलत है, अब वो हमारा जो राम था, वो रोए, धोए, वीकली करें, हम कैसे भी निकाल सकते हैं, एक तरीके से, ठीक है सर, चलो, कर लिया, एक पर इसको नूट करिये, रटने वाला काम नहीं करना, बुक में यह तरीका दे नहीं रखा, उन्होंने के एपी के तरीके से common लेके भी निकाला जा सकता है, ठीक है, करें अब, चलिए, यानि आप लिखना चाहते हो, तो लिख सकते हो, कि मंतली विड्रॉन हो, बिग्निंग में, और पूरे साल तक common है, तो 6.5, 6 में 6, और यह निकाला गया है, याद करने आली बात नहीं है आपको, अब बताना मुझे, मने जैन में, फैब में, मार्च में, एपरिल में, मे में, जून में, जुलाई में, यहां 2000 निकाले यहां भी 2000 निकाले यहां 2000 निकाले यह 2000 निकाले यह 2000 निकाले यह 2000 निकाले यह 2000 निकाले अब बताओ क्या निकाल सकते हैं interest जो निकालना है हमें वो 6 मंत का निकालना है ठीक है? 6 मंत का तो क्या निकाला जा सकता है easily बताओ बताओ मुझे लास्ट के मन्त है हमारा मान लेते हैं जैन से जुलाई तक का इंटरस निकाल के देना है और यहां पे खतम हो गया हमारा तो सिंपल सा जवाब है सर बिलकुल यह वाला मैथड लग सकता है क्योंकि अमाउंट क्या है हमारा फिक्स है और दूसरा जो इंटरवेल है वो भी एक महिने का तो बताओ यह कितने महिने तक है छे महिने तक लास्ट वाला एक महिने तो कितने होगे छे और एक साथ सिक्स प्लस में वन डिवाइड बाई तू यानि 3.5 आ गया तो कई बार कॉश्चन में बोला जा सकता है कि हम 6 मेने निकाल के छोड़ रहे हैं अब 6 मेने काई निकाल दो तो इस तरीके से होगा ठीक है अगर वही बोलता मिडल में ये था हमारा बिगनिंग का अगर बोलता मिडल में तो मिडल में कैसे निकालते साड़े 5 और लास्ट का आधा तो कितना होता 6 तो बस simple सा logic है आप average निकालिए कि पहले वाला interest कितने दिन तक लगा और दूसरे वाला कितने दिन तक use होगा उस basis पे आप क्या कर सकते हो निकाल सकते हो तो बड़े सारे question है आज मैं assignment भी आपको forward कर दूँगा तो most difficult topic मानते हैं बच्चे के sir ये कैसे करेंगे नहीं करेंगे ब लिए मेरा number है उस पर बोलिए ठीक है ये note कर लिया आपने अब मैं एक काम करता हूं आपके थोड़े easy के लिए एक मैं table बना देता हूं है न है जो बुक वाले भी एकसर बना देते हैं लिख देते हैं ये कब लगेगा ये वाले condition के लिए आपका मैं बना देता हूं monthly आपक बना बस दो ही है में अगर बिग्निंग में हो स्टार्टिंग में तो मंथली वाले में देखो लगेगा हमारा 6.5 एवरेज मिडल में हो 6 एंड में हो 5.5 इसमें लगेगा 7.5, 6 और 4.5 अब सिंपल देखो न जब आप एवरेज लोगे आधे महिने का तो 0.5 का फरक आ रहा है ना आधा महिना बोला है मैंने एवरेज एक महिने का एवरेज क्या होगा 0.5 तो हर में देखो 0.55 कम हो रहा है अब कॉर्टर में कितने में होते हैं तीन और तीन का एवरेज कितना होता है हमारा डेड़ देखो डेड़ डेड़ का फरक आ रहा है तो वही एवरेज चल रहा हमारा अब कई बार आप बोलोगे सर हाफ येरली का भी लिख दो ना तो हाफ येरली में देखो आप खुद भी निकाल सकते हो चलो बना लेते हाफ येरल का मतलब क्या है एक निकालूगा मैंजैन में तो जनवाला 12 महिने एक निकालूगा मैं जुलाई में तो जुलाई वाला 6 महिने तो कितने हो गया 18 बारा प्लस में 6 18 यानि 9 कि एवरिज करो आप वैसे भी चेक कर लो इसको निकाले हजार रुपए 10% rate लेते हैं तो इंटू में 12 महीने तक तो 10 बटे में 100 इंटू 12 बटे में 12 यानि 100 रुपय आ गया यह 6 महीने कर कैसे निकालेंगे यह आ जाएगा सर 1000 इंटू में 10 बटे में 100 इंटू 6 by 12 तो 2 आ गया हमारा यह तो आधा हो गया ना 50 तो कितना आगया है टोटल साथ दिखनी रहा हो नीचे यहां तक दिख रहा है ना ठीक है टोटल के आजाएगा आपका टोटल आजाएगा 150 और वैसे भी फॉर्मूला लगा कर देख लो टोटल ड्रॉइंग कितना हुआ 2000 इंटू में 10 by 100 इंटू में 9 by 12 चेक करते हैं एक बार 2000 इंटू में तो देखो यहां भी आ रहा है 150 है कि नहीं तो वो बस एवरेज मैंने बना लिया और मिडल में होगा तो बताओ मिडल में मिटा दू इसे चलो तो वेरिफाई भी करता जा रहा हूँ आप भी वेरिफाई कर सकता हूँ मिडल में हुआ तो मिडल का मतलब इन दोनों के बीच का मिडल कब आएगा जैन और जुलाई का एक ब्लॉक ये है और एक ब्लॉक ये है तो jan और जुलाई का तो अगला सेशन आयता है jan और just nine ka होगा हे नla और इक ही आएगा तो इसका मिडल होगा जर्एं फैर्व मार्च अप्रेल होगa कि तो ये नाइन शुगा और इसका मिडल होगा जुलाई और सप्लिमबर होगा तो ये 3 मन्त होगा, तो कितने होगा, 9 और 3, 12 divided by 2, यानि 6, ठीक है, middle में तो 6 ही आ रहा है, और अगर end का हुआ तो बताओ, end का हुआ, तो बताओ क्या होगा, तो सर 3 होगा, अब देखो इसका gap भी समझो, पहले 9 याद हो गया, अब 6 मेने का आधा कितना होता है, 3 होता है, तो 6 का average निकालोगे, 6 मन्त हाफ यरली में कितने मेने 6, तो 6 का आधा 3, तो 9, 9 में से 3 माइनस 6, 6 में से 3 average निकाल लिए, ठीक ह कई बार question examiner बोल सकता है, पहले 6 मेहने निकाले, फिर नहीं निकाले, next के 6 मन्त निकाले, फिर नहीं निकाले, तो उस case में आपका average अलगाएगा, वो ध्यान रखना है आपका, अगर मैं बोलू, first 6 मन्त, first 6 मन्त, तो उसके लिए average क्या रहेगा हमारा, देखो, first 6 मन्त का मतलब कब निकालोगे, जैन में, और every मन्त निकालोगे, लेकिन, जैन में भी निकालोगे, फैब में भी निकालोगे, मार्च में भी, एपरिल में भी, मही में भी, जून में भी, जुन में भी, जुलाई में तो यह कितने मैंने यूजवाज 6 और यह कितने मैंने एक तो साड़े 3 तो beginning वाले monthly वाले में beginning में क्या आजाएगा इसमें इसमें starting वाले में आजाएगा साड़े 3 और अकर mid में निकालोगे तो आपका आजाएगा 3 और आजाएगा ठाई ठीक है पहले 6 महिने यानि 6 मन्त half yearly का मतलब है साल में दो बार निकाला और जून से या आपका जनवरी से लेके सेप्टेंबर तक है तो हर महिने निकाला गया तो उसके लिए ये लगाना है first six month या end six month के लिए ये हो गया हमारा middle के लिए ये हो गया end के लिए ठीक है बाकी आपको याद नहीं करना आपको पता ही है भाई total करके निकाल सकते हैं तो interest on drawing का भी हमारा concept पूरा हो गया खतम आपको assignment दिया जाएगा उसके homework करने अब एक बार आप note कर लिजे से तो traditional वाला तो बहुत खतरनाक है और product वाला थोड़ा easy है लेकिन traditional और product अगर आपके पास समझो के interval अलग है तो तो फिर आपके पास कोई चारा ही नहीं है कि आप कर पाओ तब तो आपको interval अलग है amount अलग है तब तो traditional या product पर ही जाना पड़े ठीक है कर लिए notice को अरे pause करके note करो ना अब कुछ मैं note लिखवा देता हूं है note कि यह तो बात हो गई जब डेट गीवन हो अब वैं अब वैं डेट अफ ड्रॉइंग इस नौट गीवन आपको डेट ही नहीं गीवन तो कैसे करोगे है तब देखना है आपको दो बाते चेक करना है क्या rate जो दे रखा है वो पर अनम के साथ है या फिर rate जो दे रखा है वो without पर अनम है पर अनम जैसे example ए ने ड्रॉइंग किया दस अजार और rate है ड्रॉइंग का 10% पर अनम ठीक है मैंने वैसे पहले भी लिख वायते हैं ऐसे situation में पर अनम में average लेते हैं कैसे निकालेंगे इंट्रस्ट ऑन ड्रॉइंग इस इकल टू दस अजार इंटू में 10 बाई हंड्रिड इंटू 6 बाई 12 तो यह आगे हमारा अगर दस परसंट पांच सो रुपे अगर रेट नहीं गीवन इसका लेलो आप एक ड्रॉइंग है दस अजार रेट है 10 परसंट अब देखो यहां ना पर अनम नहीं लगाया यहां पर अनम लगाया तो ऐसे situation में क्या करोगे 10 अजार इंटू में 10 बाई 100 बस average नहीं करना यहां पर जवाब आएगा हजार रुपे तो जब डेट गीवन हो तो आपके पास चोईज है टेडिशनल और एवरेज सिच्वेशन के अकॉर्डिंग जब डेट नहीं गीवन तो ऐसे हम करेंगे अब नोट करिए फिर इससे रिलेटेड आपको होमवक में कोश्चन दिये जाएंगे और वो सारे फेले वीडियो को अच्छे से नोट करना है कुछ बच्चे कोईरी कोश्चन पढ़ लेते हैं समझ में नहीं आथा तो एक बार नोट करो अच्छे से पढ़ो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा नहीं तो फिर तो मैं तो हूँ ही हर क्लास में मिलता ही हूं मैं और मैं आपके डाउट को लूँगा जल्दी नोट करिए ये चैप्टर अब काफी हद तक खतम हो गए कोशन नमबर पंदरा जो आया था डाउट में उसको हम आगे लेंगे क् आपका मैनेजर कमीशन और सेलरी से रिलेटीड है ठीक है तो आप इसको एक बार नोट करिए ठीक है ओके स्टूडेंट अब मिलते हैं नेक्स क्लास में ओके बाई बाई और चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो लाइक करें क्योंकि मैं कोशिस यही है कि आपके जितनी मदद से मदद कर सकूं ठीक है थैंक यू सो मच